Hello Friends, Welcome to Fantastico Study आज मैं Class 9 Maths Chapter of Circles का Theorem 10.8 प्रूफ करने जा रहा हूँ The angle subtended by an arc at the center is double the angle subtended by it at any point of any part of the circle तो हमें यहां एक statement दिये हैं और उसके हिसाब से पहले हम अपनी figure कम्प्लीट करते हैं तो सबसे पहले यहां पर arc कर से कर किया गया है तो मैं हमारे circle को parts में divide कर लेता हूँ तो इसको मैं label कर लेता हूँ यहां पर A, B और C तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह तीन arcs में divide हो गया एक यह एक यह और एक यह अब हमें बोला है कि एक arc से center पे यह center पे एक angle subtend होता है यानि suppose मैं किसी भी arc को select करता हूँ suppose मैंने A, B arc को select कर लिया अब इससे में को center पे जो center मारा O है इस पे एक angle subtend कर ला है तो मैंने A point से center को join किया और इसी तरह से B point को भी center से join किया तो यह एक हमारे पास angle निकल के आ गया A, O, B वो double है किसका double है इसी arc से circle के किसी भी point पे किसी भी part पे एक angle बना उसका double है यानि A point से मैं circle के किसी भी part पे और B point से मैं circle के उसी part पे एक line लेके जाऊँ तो एक और angle निकल के आएगा और उस angle से यह वाल angle होगा हमारा double जैसे कि मैं करके दिखाता हूँ अब suppose मैंने यहाँ A को C से कर दिया join और B को भी C से कर दिया join तो यह जो हमारे पास angle निकल के आया A C B तो A O B जो है वो A C B से double है यानि A C B A O B का है half तो आप आईए अब हमने question समझ लिया है अब इसको हम prove करते हैं अब सबसे पहले जो information हमको question में already दी गई है मैं वो लिखूंगा यानि given अब as such तो हमें question में कोई information नहीं given है लेकिन फिर भी हमें कुछ तो लिखने ही पड़ेगा इसने मैं लिख देता हूँ always center अब मैं लिखूंगा कि question में हमें करने को क्या कहा गया है यानि to prove prove हमको यह करना है कि ये वाला angle इसका double है यानि ये वाला कौन सा angle है A O B angle A O B is equals to 2 angle ये वाला angle A C B अब मैं लिखूंगा construction construction वो है जो हम अपनी असानी के लिए question को solve करने के लिए question की figure में कोई changes करेंगे वो आएगा हमारा construction में उसमें ये आएगा produce CO2P इसमें हम ये करना है ये जो C point है इससे मेरे को एक line लगके जानी है P तक P मेरा point ये है तो यानि मेरे को CO को P तक produce करना है यहां से line बनानी है इससे क्या हुआ हमारे पास दो triangle निकल के आ गए ये के left ओले triangle A O C और दूसरे ये right ओले triangle B O C अब आता है हमारा जो main solution है जो की है proof अब यहाँ पे इस figure मेरे पास जितने भी angle है उनको मैं label कर लेता हूँ अब ये वाला angle जो A O B था ये दो हिस्से में बढ़ चुका है इस line के वज़े से थे तो इसको मैं लेख देता हूँ हिस्सा 1 और इसको 2 इसी तरह से जब मैं left वाला triangle लेता हूँ तो इस वाले angle को मैं लिख लेता हूँ 3 और इस वाले angle को मैं लिख लेता हूँ 4 और इसी तरह से जो right वाला triangle है इसमें मैं इस angle को लिख लेता हूँ 5 और इस नीचे वाले angle को लिख लेता हूँ 6 अब proof में मैं सबसे पहले एक triangle लूँगा suppose अभी मैं लेता हूँ left follow triangle AOC तो मैं लिखता हूँ in triangle AOC AOC is equals to CO देखे जो AO line है और जो CO line है ये दोनों है radius क्यों center से ये circle के किसी भी point तक जा रही है center से किसी भी point तक तो ये दोनों हो गई radius तो ये दोनों होगे इस वज़े से equal और इसका reason होगा radius तो इस वज़े से इनके जो opposite angles होते हैं जैसे जो AO line है इसका opposite angle opposite है इसका angle 3 और इसी तरह से जो CO line है इसका opposite angle है angle 4 ये भी हो जाएंगे equal angle 3 is equals to angle 4 क्यों हो? क्योंकि देखे ये एक property होती है कि अगर दो lines इसको हम isoseless triangle property कहते हैं इसमें ये होता है कि दो lines अगर equal है तो उनके जो opposite वाले angle है यानि इसका ये वाला इसका ये वाला वो जाते है equal ये वाले angle को हम छोड़ देंगे क्योंकि ये वाला ये जो AC line है इसका opposite है इसलिए इसका तो कोई काम है नी हमारे पास AC को क्योंकि कुछ है नी तो इनको मैं लिखता हूँ angle 3 is equal to angle 4 और reason होगा isoseless triangle property अब मैं यहाँ पर लिखूँगा angle 1 is equal to angle 3 plus angle 4 और इसको reason होगा exterior angle property देखे अब इसको मैं समझाता हूँ जो angle 1 है यह वाला angle यह angle 3 और angle 4 का sum होगा क्यों क्यों क्योंकि exterior angle property है देखे ए exterior angle property यह कहती है कि एक triangle में यह जो हमारा triangle है AOC इसकी अगर मैं किसी भी एक side को आगे तक produce कर दूँ जैसि इसकी मैंने CO side को आगे तक produce कर दिया तो जो हमारा बस angle लिकल के आएगा इस side का और triangle की side की बीच का यानि जो CO मैंने produce की है और AO side की बीच का जो angle है angle 1 वो triangle के जो दो opposite angles है उनका sum होगा opposite क्यों? क्योंकि यह 7 वाला adjacent वाला angle है इसको तम छोड़ देंगे क्योंकि यह तो linear pair में आ जाएगा इसको छोड़ दो बागी जो दो opposite angle है एक ही angle और एक ही angle इन दोनों का sum होगा यह भार वाला exterior angle इसलिसको हम कहते हैं exterior angle property अब मैं यह लिखूंगा angle 1 is equal to angle 3 अब मैंने यह ज़श्ट प्रूफ किया कि angle 3 और angle 4 equal है तो यहाँ पे भी मैं angle 4 की जगा angle 3 ही लिख दो तो एक ही बात होगी तो मैं लिखूंगा angle 1 is equal to angle 3 plus angle 3 तो इसको मैं short में लिख देता हूँ angle 1 is equal to 2 angle 3 और यह जो हमारे पास equation निकल के आई है इसको मैं नाम दे देता हूँ equation 1 अब हमारे पास यह left वाले triangle से यह equation 1 निकल के आ गई है तो इसका काम हुआ खतम अब मैं लूँगा यह right वाले triangle बी ओ सी तो मैं लिखता हूँ in triangle बी ओ सी अब इसमें जो बी ओ साइड है और जो सी ओ साइड है यह दोनो भी रेडियस है क्योंकि यह center से circle के किसी भी point तक आ रहे हैं तो मैं लिखूंगा BO is equal to CO और इसका reason होगा रेडियस अब जैसे पिछले वाले triangle में दो angles equal होते क्योंकि उनके opposite sides equal थे इसी तरह से इस वाल में BO का opposite angle है angle 5 और जो CO है उसका opposite angle है angle 6 तो इस वाले triangle में right वाले triangle में भी angle 5 और angle 6 हो जाएंगे equal angle 5 is equal to angle 6 और इसका reason क्या होगा isosceles triangle property अब यहाँ पे जो angle 2 है इसका sum होगा angle 5 और angle 6 के बराबर angle 2 is equal to angle 5 प्लस angle 6 इसका reason होगा exterior angle property अब जो right वाले triangle है इसकी जो CO side है इसको मैंने आपे extend कर रखा है और उससे यह angle 2 निकल क्या है तो यह angle 2 इसके opposite दो opposite angles का sum होगा यानि angle 5 और angle 6 जो इसके adjacent वाला angle है यह वाला angle इसको हम सोड़ देंगे इसका कोई काम नहीं है अब यहाँ पे मैंने प्रूफ किया कि angle 5 और angle 6 बराबर है तो मैं आपे angle 2 is equal to angle 5 और angle 6 की जिगा भी angle 5 भी लिख दे तो वो एक ही बाद होगी plus angle 5 तो इसको मैं short में लिखता हूँ angle 2 is equal to 2 angle 5 और ही होगी हमारी equation 2 अब हमारे पास दो equation आ गई है तो इनको कुछ नहीं करना बस इनको add कर देना है तो मैं लिखूँगा add 1 and 2 तो अब मैं दोनों का LHS और RHS देखूँगा सबसे पहले मैं लेता हूँ equation 1 equation 1 के LHS में है angle 1 तो मैं लिखता हूँ angle 1 और हम मैं देखूँगा equation 2 equation 2 के LHS में है angle 2 तो मैं लिख देता हूँ plus angle 2 क्योंकि मैं लिखा है आपे add 1 and 2 अब दोनों का LHS खतम हो चुका है तो मैं लगाता हूँ RHS के लिए equal to अब सबसे पहले equation 1 का RHS है 2 angle 3 तो मैं लिखता हूँ यापे 2 angle 3 और अब equation 2 का RHS है 2 angle 5 तो मैं प्लस का sign लगा के 2 angle 5 क्योंकि मैं लिखा है add अब मैं देखता हूँ figure में कि अगर मैं angle 1 और angle 2 को प्लस कर दूँ तो मेरे को क्या मिलेगा जो ये बड़ा वारा angle है ये पूरा angle है मेरे को ये मिलेगा और इस पूरे angle का नाम है AOB तो मैं याँ angle 1 प्लस angle 2 की जगा लिख देता हूँ angle AOB और यहां से मैं 2 angle 3 और 2 angle 5 में से 2 ले जता हूँ common 2 common ले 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 तो क्या बच्चा मेरे पास angle 3 प्लस angle 5 अब देखे इस figure में अगर मैं angle 3 और angle 5 इन दोनों adjustment angles को प्लस कर दूँ तो मेरे को ये बड़ा वाला angle मिलेगा और ये बड़ा वाला angle किसके बराबर है ये जो पूरा ACB है इसके बराबर है तो मैं लेख देता हूँ angle AOB is equals to 2 ये जो bracket के बाहर था वो as it is रहेगा और bracket यहां पर आजएगा angle ACB और जो 2 proof की statement थी वो भी कुछ ऐसी दिखती थी हमको तो जो हमको proof करने को कहा गया था वो हमने आपे final अपनी concluding statement ला दिये तो guys आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते है next video में thanks for watching